Vaccine बनाने वाली कंपनी AstraZeneca ने पहली बार माना कि Covishield जैसे ब्रांड के तहत बेची जाने वाली उसकी कोरोना वैक्सीन के साइड-इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। इस कंपनी ने ब्रिटेन के हाईकोर्ट को सौंपे दस्तावेज में स्वीकार किया कि वैक्सीन लेने के बाद थ्रोम्बोसिस थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम यानी T T S का खतरा हो सकता है। ये बात इस कंपनी पर ब्रिटेन में चल रहे मुकदमे के दौरान सामने आई। T T S में रक्त वाहिकाओं में थक्का जम जाता है और प्लेटलेट्स की संख्या कम हो जाती है। ऐसी कंडीशन में कितना बड़ा जोखिम हो सकता है, बता रहे हैं सर गंगाराम हॉस्पिटल के मेडिसिन डिपार्टमेंट के चेयरमैन डॉक्टर एस पी बयोत्रा।
Thrombocytopenia होता है, ये एक प्लेटलेट होता है हमारी, वही मैं अभी आपको बोल रहा था कि प्लेटलेट कम हो जाते हैं लोगों के। थ्रोम्बोसाइटोपेनिक सिंड्रोम के प्लेटलेट हमारे बॉडी में तीन तरह के सेल्स होते हैं, red cell, white cell, platelets. जबकि रेड सेल जो होता है जो हमें पिंक नजर आते हैं, हीमोग्लोबिन अच्छा होता है, वो रेड सेल बनाते हैं। व्हाइट सेल जो होते हैं जो हमारे एक सोल्जर फाइटर की तरह होते हैं, हमारी बॉडी को इन्फेक्शन से प्रोटेक्शन देते हैं। एंड थ्रोम्बोसाइटोपेनिया जो तो प्लेटलेट्स बोलते हैं उसको, ये हमारी बॉडी को क्लाटिंग को उसको हेल्प करते हैं। ब्लड कहीं चोट लग जाए कुछ हो तो आपने देखा तो छोड़ दो, थोड़ी देर में ब्लड अपने आप ही थोड़ा सा वहाँ क्लॉट बन जाता है और खून बंद हो जाता है। ये प्लेटलेट्स आके वहाँ अपने आप को इकट्ठा हो जाते हैं और अपने आप को डेथ मार देते हैं, लेकिन बॉडी को बचाते हैं। तो अगर प्लेटलेट कम हो जाए, चोट लगे कहीं हो जाता है, पेशेंट ब्लीडिंग डिसऑर्डर हो जाता है। तो these people जो है थ्रोम्बोसाइटोपेनिक सिंड्रोम, इसमें पेशेंट के ब्लीडिंग डायथिसिस हो जाती है, ब्लीडिंग they start के हैविंग ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स।
दो हज़ार बीस में Corona Virus महामारी आने के बाद भारत में सीरम इंस्टीट्यूट ने AstraZeneca को Covishield नाम से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर बनाया था। भारत में भी बड़ी संख्या में इस वैक्सीन को कोविड आने के बाद लोगों को दिया गया था। इसके T T S जैसे साइड-इफेक्ट्स होने की खबरों के बीच डॉक्टर एस पी बयोत्रा कहते हैं,
नहीं कह रहा हूँ कि ये रिपोर्ट गलत है, at the same time this मैं तो कह रहा हूँ कि इंसिडेंस is so low कि पीपल को घबराने वाली बात नहीं है। जिन्होंने वैक्सीन लगाई है, मैं अपने डॉक्टर्स को बताऊंगा इतने लगाई है, मुझे तो एटलीस्ट हमारे हॉस्पिटल में भी अभी हॉस्पिटल में ही हमारे about five hundred plus doctor हैं और सभी ने पूरा ही बूस्टर भी लगाया है, सारा कुछ लगाया है, and everybody has done very well.
जिस Virus से हम तोड़ के जो बनाते हैं तो सिमिलर ही होता है। It's not ऐसा दोनों में इतना टू मच ऐसा डिफरेंस, बनाने का अलग अलग तरीका होता है। एक एम आर एन ए है करके है, दूसरों को जो है Virus को डेड एंड किल्ड उसको करके बना के बनाते हैं, लेकिन उसका जो एंटीबॉडीज इफेक्ट तो वही रहता है, सिमिलर ही है। जो प्रोटेक्टिविटी सिमिलर ही है सब दोनों की। And I I have not really come across कि इतना कुछ ज्यादा डिफरेंस को कि प्रोटेक्शन ऑलमोस्ट सिमिलर रही दोनों की, जहाँ पे तो दोनों मिलती रही इंडिया में, और Covishield ज्यादा थी, लोगों को ज्यादा मिला है AstraZeneca का, एंड बट कोवैक्सीन और Covishield दोनों ही चलती रही जहाँ पे।